स्टूडेंट्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आपको Google Form को ओपन करना है और क्या क्या डिटेल उसमें फिल करना है और किस तरह से उसका कैमरा ऑन करके जो आपका आंसर शीट है उसे अपलोड करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पास आप देख रहे होंगे आपके स्क्रीन के पास Google Form का लिंक दिखाई दे रहा होगा, उसे ओपन करते हैं। ये Google Form ओपन हो रहा है, ये Google Form ओपन हो गया। यहाँ पास आपको अपना नाम स्टूडेंट को, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पास स्टूडेंट को अपना नाम यहाँ फिल करना है, रोल नंबर फिल करना है, आप किस सेक्शन में पढ़ते हैं, ए बी सी जो भी आपका सेक्शन होगा यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है और लास्ट में यहाँ पास एडमिशन नंबर दिया हुआ है, एडमिशन नंबर इसे यहाँ पास फिल करना है। तो ये बेसिक डिटेल है। पहले यहाँ पास नाम फिल कर लेते हैं। मैं यहाँ पास नाम ए दे देता हूँ, रोल नंबर वन, जो सेक्शन है वो ए डाल दिए, एडमिशन नंबर वन वन, ये मैं ऐसे ही डाल दे रहा हूँ। यहाँ पास जो मेन पॉइंट है वो है आपका अपलोड आंसर शीट। ये वाला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ ही आपको आंसर शीट को अपलोड करना है। कैसे करना है चलिए देखते हैं। यहाँ पास जो ऐड फाइल का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पास ऐड फाइल का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ऐड फाइल, इस पर आपको टच करना है। जैसे ही इस पर आप टच करेंगे ये वाला डायलॉग बॉक्स आपके सामने दिखाई देगा। इस पर आपको ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा होगा, select files from your device, ठीक है, ध्यान देना आपको, बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका सेलेक्ट होगा अपलोड। अपलोड सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पास ये सेलेक्ट होगा upload select files from your device, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर मैं इस ऑप्शन पे टच करूँगा माई ड्राइव पे तो अलग ऑप्शन आएंगे, ठीक है। तो आपको सेलेक्ट किस पे करना है, अपलोड पे। ये बाय डिफ़ॉल्ट जब इसको आप ओपन करेंगे तो यही आपका ओपन रहेगा, ठीक है। उसके बाद ये जो ऑप्शन दिख रहा है select files from your device, इस पर आप टच करेंगे। जैसे ही आप इस पर टच करते हैं, आप देख रहे होंगे बॉटम में तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट है कैमरा का, सेकंड है कैमरा कैमकॉर्डर और थर्ड नंबर जो है वो है फाइल्स का। तो इसमें आपको पहला जो ऑप्शन है कैमरा का, वो यूज़ करना, ठीक है। कैसे यूज़ करना है चलिए इस कैमरे पे टच करके देखते हैं। यहाँ पास मैंने कैमरे को टच किया, ये कैमरा यहाँ ऑन हो गया। तो जो भी आपका आंसर शीट होगा उसको ऐसे कैमरे की हेल्प से क्लिक कर लीजिएगा। ये मैंने यहाँ पास क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पास आपको ओके का बटन दिख रहा होगा। अगर इमेज सही से आ गई है तो आप ओके कर सकते हैं, अदरवाइज़ बगल में रीट्राई का ऑप्शन दिया हुआ है, तो ओके कर लेते हैं। ये पहला इमेज मैंने यहाँ क्लिक कर लिया और अब ये अपलोड के लिए यहाँ पास देखिए एक ऑप्शन दिख रहा होगा अपलोड, ठीक है। इमेज तो मैंने क्लिक कर लिया, अब इसे अपलोड करना होगा तो इस अपलोड पे आपको टच करना है। इसे अपलोड कर लेते हैं। देखिए अपलोडिंग दिख रहा होगा आपको साइड में, ये इमेज अपलोड होना शुरू हो गया।
ये इमेज अपलोड हो रहा है। और ऐसे बच्चे जिनको पता है कि कैमरे का जो रिजोल्यूशन होता है, जो पिक्सल होता है, अगर कम करने आता हो तो आप कम कर देंगे तो इससे क्या होगा कि जो इमेज है वो और जल्दी अपलोड हो जाएगी। देखिए ये इमेज आपके सामने दिख रहा होगा, यहाँ पर ये पहला इमेज लोड हो गया, मतलब पहला आंसर शीट आपने अपलोड कर दिया। और आंसर शीट अपलोड करना है तो फिर देखिए बॉटम में उसके जस्ट नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है ऐड फाइल, मतलब और इमेज अगर आपको लोड करने हैं तब नेक्स्ट इमेज के लिए फिर से यहाँ पर टच करेंगे ऐड फाइल पे, फिर से वही डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। फिर उस डायलॉग में बॉक्स में फिर से वही option select files from your device select करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कैमरा, हो सकता है आपके मोबाइल में सेकंड ऑप्शन या थर्ड ऑप्शन दिखे तो आपको कैमरा वाला ही ऑप्शन यूज़ करना है। फिर ये ऐसे इसको क्लिक करेंगे और ओके बटन।
यहाँ यहाँ दोनों।
उसके बाद फिर वही अपलोड वाला जो ऑप्शन दिखता है, ये अपलोड कैमरे से इमेज क्लिक करने के बाद आपको उसे अपलोड भी करना पड़ता है, ठीक है। ये देखिए अपलोडिंग शुरू हो गई। ये देखिए सेकेंड इमेज भी अपलोड हो गया। इस तरह से आपने देखा कि पह-, पहला जो आंसर शीट था उसके बाद दूसरा आंसर शीट, तीसरा, जितने भी इमेजेस होंगे, जितने भी पेजेस होंगे आप इजीली इसमें ऐड कर सकते हैं। बट एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि ऐड फाइल जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पास, ऐड फाइल की हेल्प से आप टोटल जो है दस इमेज ले सकते हैं, ठीक है। दस पेज हो, ठीक है। कोशिश कीजिएगा कि दस से ज़्यादा ना हो, क्योंकि दस से ज़्यादा होगा तो आप उसको क्लिक नहीं कर पाएंगे, उसे अपलोड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। I think ये चीज़ समझ में आ गया होगा। इसके बाद आपको बॉटम में सबमिट का बटन यहाँ दिख रहा होगा। जब आप सारे आंसर शीट, सारे पेजेस जब अपलोड कर लेंगे तो उसके बाद ये सबमिट का जो बटन दिख रहा है उसे आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। चलिए करके देखते हैं इसको। ये हमने सबमिट पे क्लिक किया और ये रिकॉर्ड हो गया। देखिए यहाँ पास मैसेज आ गया already, D A V public school Krishna Vihar annual exam, the response has been recorded, मतलब पेपर आपका पूरी तरह से सबमिट हो चुका है। अब दूसरा फॉर्म भरने की आपको ज़रूरत नहीं है। ये अगर मैसेज आ जाता है इसका मतलब जो भी आपने फॉर्म पे सबमिट किया है वो सारा स्कूल के पास आ चुका है। Thank you.